Hello hi everyone, stock tip 1 में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले indian energy exchange के बारे में, बट उससे पहले की इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट किए हैं तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मेरा एक और अकाउंट है फाइनेंस का फंडा, आप मुझे इधर भी जाके फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे भी बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो सब अपलोड होते रहती है। तो चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बात करते हैं indian energy exchange के बारे में, IEX। यहाँ पे देखिए तो राइट नाउ one hundred one hundred forty six rupees पे ट्रेड करते हुए दिख रही है। मार्केट में लास्ट ट्रेडिंग डे में जो देखने को मिला है, यहाँ पे एक अच्छी खासी तेजी बनी थी, बट एट द एंड में यहाँ पे डाउन ट्रेंड को फोकस करते हुए दिखा। देख सकते हो ओपन हुई थी वन, वन हंड्रेड फोर्टी सेवन पे और हाई जाते हुए देखिए one hundred forty eight point two zero, in fact low जाते हुए देखिए one hundred forty five point five five. और अभी के टाइम में एक मेजर फोकस रखना है इस स्टॉक पे। क्यों? तो आपको जैसा पता होगा प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना आई है, मतलब जब फिगर आउट हुई है तो एक करोड़ प्लस घर में सोलर एनर्जी सबका बात हुआ है, तो यहाँ पे ये सारी स्टॉक को बहुत सारी बेनिफिट मिल सकती है and in fact Indian energy exchange को तो कुछ ज़्यादा ही मिल सकती है। तो इसीलिए इस पे फोकस बना के रखना है। होल्डिंग्स की बात करें तो होल्डिंग्स अच्छी खासी बनते हुए दिखी थी, 43.32% अच्छी खासी होल्डिंग्स रही है मार्केट में। अब आगे बात करें indian energy exchange के बारे में, तो यहाँ पे आपको बता देता हूँ, पुरानी अगर हिस्ट्री को फोकस करें तो ये शेयर कुछ 52 रुपीज़ पे ट्रेड कर रही थी, फिर उसके बाद एक अच्छी तेजी मार्केट में बनाई और यहाँ पे एक बोनस भी देखने को मिला। अब यहाँ पे बोनस देखने को मिला तो कितना टू बाई वन का बोनस देखने को मिला, तो ये अच्छी खासी बोनस देते हुए भी दिखी। और यहाँ पे अगर बात करें तो हम लोग को डिविडेंड के साइड भी अच्छा खासा, मतलब रेगुलर में डिविडेंड भी देते हुए दिखा है। यहाँ पे अच्छा खासा डिविडेंड मिल गया। फिर उसके बाद यहाँ पे एक मेजर चेंजेस होते हुए दिखा। देखिए जैसे ही बोनस दी, ऑफकोर्स डाउन तो आएगी ही, क्योंकि बोनस मिला है यार, तो बोनस मिला है, डाउन आई। अब यहाँ पे डाउन आई तो उसके बाद पूरा का पूरा डाउन ट्रेंड ही पकड़ ली। यहाँ पे अच्छी खासी डाउन ट्रेंड मेंटेन, जुलाई तक ये अच्छी खासी ऊपर थी, 2022 में आते ही उसके बाद एक अलग लेवल पे डाउन ट्रेंड पकड़ी, और डाउन ट्रेंड पकड़ी तो कहाँ पे आके रुकी, इस एरिया पे आके रुकी। अब इस एरिया को अच्छे से समझते हैं। वन ईयर के चार्ट पैटर्न पे ध्यान दे तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक मेजर गेम प्ले चल रहा था बार बार। ये अच्छी खासी इस एरिया में कंसोलिडेट करते हुए दिख रही थी और यहाँ से एक मेजर डाउनफॉल हुआ, ये अच्छी खासी ऊपर थी, फिर उसके बाद एक मेजर डाउनफॉल और यहाँ पे इसको फिर से छोड़ दिया गया। अब यहाँ पे छोड़ा गया तो अब यहाँ पे हम लोग को क्या समझ रहा है, ये एक न्यूज़ के चलते हुआ था जहां पे इसकी, जहां पे पूरी की पूरी मोनोपोली मार्केट थी वो मोनोपोली मार्केट खत्म हो गई, तो जिसके चलते ये मेजर डाउनफॉल हमें देखने को मिला। बट उसके बाद हम लोग ध्यान दें तो यहाँ पे अच्छी तेजी फिर से बनी और यहाँ पे नॉर्मल वही फिर चेंजेस होते हुए दिखा। बट यहाँ पे होल्डिंग्स बनाना एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। क्यों अब होल्डिंग्स बनाना अच्छा ऑप्शन बन सकता है, इसको हम लोग यहाँ से जानते हैं। यहाँ पे होल्डिंग्स बनाने का एक मेन और सबसे इंपॉर्टेंट रीजन मैं आप लोग को बताना चाहूँगा। जस्ट वेट, मैं इसको थोड़ा और शॉर्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक अपर ट्रेंड को हमेशा रेगुलर वेज में फॉलो करते हुए देखिए, बीच में ये हमारा कंसोलिडेटिंग टाइम पीरियड था 120 के अराउंड में, मतलब 120 हम लोग का मे-, मेजर सपोर्ट बन चुका था और यहाँ पे एक अच्छा खासा कंसोलिडेट होते हुए दिख रही थी मार्केट में, हमें रेगुलर वेज में कंसोलिडेट होते हुए दिखी। अब यहाँ से जो अपर ट्रेंड क्रिएट करते हुए दिखी, जस्ट वेट मैं आप लोग को दिखाना चाहूँगा, यहाँ से जो अपर ट्रेंड आप लोग को क्रिएट करते हुए दिखी और फिर से एक डाउन, और यहाँ पे जो हम लोग का मेजर सपोर्ट एरिया था यहाँ पे, तो एक पहला तो मेजर सपोर्ट एरिया यहाँ पे था, तो जिसको डायरेक्टली ब्रेक होते हुए दिखी, तब मतलब रैली के साथ ब्रेक डाउन हुआ तो अच्छा खासा डाउन आते हुए दिखा, फिर इसके बाद एक अच्छी खासी डाउन यहाँ पे, बट यहाँ पे सपोर्ट बना ली। यहाँ पे जो हम लोग का दूसरा सपोर्ट मतलब तीसरा सपोर्ट था, इसको नहीं ब्रेक करते हुए दिखी 130 से लेकर 120 मतलब 128 के बीच में, तो यहाँ पे ये सपोर्ट बचा दी और फिर उसके बाद यहाँ से रिकवरी स्टार्ट हुआ है। तो ये रिकवरी अगर स्टार्ट हुआ है तो कहाँ तक लेके जाएगा ये रिकवरी? चांसेस पूरा बन रहा है कि 170 को जैसे ही क्रॉस करते हुए दिखता है तो इसकी रैली बन सकती है 200 तक। और जिस तरीके से गवर्नमेंट की इतनी सारी योजना आ रही है, मतलब इतनी सारी स्कीम्स आ रही है, जिसके चलते पूरा का पूरा चांसेस बन रहा है। और कहीं ना कहीं अगर बात करें तो ये सारी शेयर्स में एक और सबसे बड़ा चीज़ फैक्टर मैटर करता है, क्या? तो ये सारी सेक्टर एनर्जी सेक्टर में है और ये सारी फ्यूचर stocks है, मतलब फ्यूचर स्टॉक सबको पता है कि ये सारी stocks में एक अच्छा पोटेंशियल है। और जिस तरीके से गवर्नमेंट अगर फ्यूचर के साइड बढ़ रही है और हम ध्यान दिया जा रहा है एनर्जी लेवल पे, चाहे रिन्यूएबल एनर्जी पे, डिफरेंट एनर्जी साइड पे, तो ये एक मेजर गेम प्ले कर सकती है। अब आपको बताना चाहूँगा रेवेन्यू, यहाँ पे देख सकते हैं 2023 में रेवेन्यू ऑफकोर्स कम होते हुए देखिए 400 करोड़ तक चली गई थी, बट इस बार 2024 का जो एक्सपेक्टेशन है थोड़ा अच्छा रह सकता है। और ऑफकोर्स रेवेन्यू कम हुई तो आपको नेट प्रॉफिट भी कम होते हुए दिखी। ईपीएस के साइड फोकस करें तो ईपीएस यहाँ पे मेजर डाउनफॉल होते हुए दिखा। क्यों? क्योंकि ये 691 आपको कब देखने को मिला था? 320 पे जब शेयर थी तब की बात है। अब थोड़ा कैश फ्लो पे आ जाते हैं क्योंकि कैश फ्लो मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देख सकते हैं यहाँ पे Investment एक्टिविटी सब के साइड देखें तो यहाँ पे पॉजिटिव में है, तो यहाँ ये थोड़ा सा खराब है। यहाँ पे Investment कहीं ना कहीं बिकते हुए दिखी, जिसके चलते कैश इनफ्लो है, तो यहाँ पे 70 करोड़ हाथ में आते हुए दिखा है। अब यहाँ पे फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ के माइनस में है एंड ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ भी माइनस में है, तो ये एक मेजर गेम, गेम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये अगर माइनस में तो थोड़ी सी टेंशन की बात बनती है। अब प्रमोटर होल्डिंग्स नो डेटा, तो यहाँ पे डेटा मैं निकालता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं फॉरेन एफ आई आई देख सकते हैं अच्छी खासी कम होते हुए दिखी है। यहाँ पे आराम से 17.88 थी, फिर उसके बाद कम होते हुए दिखी, फिर रेगुलर वेज में कम होते हुए दिख रही है, तो जिसका इफेक्ट हमें अभी देखने को मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि नहीं देखने को मिल रहा है, बट यहीं पे अगर हम लोग डायरेक्ट Investment के साइड फोकस करें तो फॉरेन Investment ऑफकोर्स कम होते हुए दिख रही है, बट डायरेक्ट Investment में एक अच्छी तेजी। अब पब्लिक होल्डिंग्स पे चाहते हैं, पब्लिक होल्डिंग्स कहीं ना कहीं कम दे होते हुए दिखी, बट इसके चलते अब हमारा क्या नेक्स्ट स्टेप रह सकता है। तो ज़्यादा लॉन्ग टर्म का गेम प्ले मत कीजिए, 170 तक का टारगेट रखिए और आराम से आपको हिट करते हुए 170 तक दिख जाएगा। अब बहुत शॉर्ट टर्म के लिए लोग सोचते हैं तो वह बहुत शॉर्ट टर्म के लिए भी हम लोग अभी बात करते हैं। यहाँ पे वन मंथ का चार्ट पैटर्न ओपन कर दिया हूँ मैं। यहाँ पे आपका 130 एक बहुत ही मेजर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन सकता है और 130 आपका है भी मेजर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और आपका टारगेट फिर से मैं वही बोलूँगा 170 या 160 के रेंज में। 160 टच करता है, बहुत शॉर्ट टर्म अगर प्ले कर रहे हैं, रिस्क नहीं लेना चाहते, 160 जस्ट गेट आउट, मतलब सॉरी, मतलब बुरा मत मानना, मतलब जस्ट निकल जाओ आप लोग। तो यहाँ पे 160 का गेम प्ले होगा, 160 तक पहुंचेगी और यहाँ पे 130 आपका मेजर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन सक बन जाएगा। दैट्स ऑल गाइस, वीडियो यहीं तक थी। बट हाँ, अगर उससे भी शॉर्ट आप सोचोगे तो उससे शॉर्ट तो बताना थोड़ा सा मुश्किल है, बट हाँ ऑफकोर्स मैं बता दूंगा, क्योंकि बताने से तो कोई दिक्कत नहीं है, बट ये तुरंत टच हो जाएगी, एक ऐसा चीज़ रहता है। यहाँ पे अगर हम लोग ध्यान दें तो देख सकते हैं ये मेजर बेस इसको, इस एरिया को बना के रखा है रेगुलर बेस में। तो 144 का अगर हम लोग एरिया ध्यान देते हैं तो ये भी बन सकता है हमारे लिए अभी के टाइम में, बट 144 से अच्छा हम लोग 140 का ही एरिया लेके चलते हैं। 140, 140 से लेके 141 तक का एरिया एक अच्छा मेजर गेम चेंजर बन सकता है। ऐसे और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए for my latest update. Video कैसा लगा जरूर बताइएगा, कुछ डाउट है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। इवन बहुत सारी वीडियोस अपलोड है, लाइक इन्फोसिस, इंडिको, विप्रो, सुजलॉन, बहुत सारी कंपनीज की वीडियोस अपलोड है, तो please go and watch this video, क्योंकि वीडियो होती है, सारी वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट। और सबसे लास्ट और important point, this video is just for education purpose. तो अगर आप पैसा लगाने का प्लान कर रहे हैं या Investment का प्लान कर रहे हैं तो एक बार अपने financial advisor नहीं तो खुद से एनालाइज करके ही पैसा लगाइएगा। ऐसे ही नहीं होगा कि पैसा लगा लीजिए, जस्ट बोला गया है, इसलिए अगेन बोल दे रहा हूँ, this video is just for education purpose. तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर देना एंड इधर उधर कहीं पे तो रेड कलर का बटन होगा सब्सक्राइब का, क्लिक करके ही जाना। Okay bye.